दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे धनु लव राशिफल जनवरी 2022। 2022 का पहला महीना जनवरी का महीना धनु राशि के जातकों के लिए, उनकी लव लाइफ, उनकी मैरिड लाइफ, रिलेशनशिप के लिए कैसा रहने वाला है, आइए जानते हैं। दोस्तों लव राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों जनवरी का महीना दो ग्रहों के राशि परिवर्तन से बहुत बड़ा बदलाव लेगा आपके लिए। दो ग्रहों के राशि परिवर्तन होंगे इस महीने के अंतराल में। एक सूर्य का परिवर्तन है, दूसरा मंगल का परिवर्तन है। सूर्य 14 जनवरी 2022 को मकर राशि में प्रवेश करेंगे और 16 जनवरी को मंगल अपनी वृश्चिक राशि को छोड़ करके धनु राशि में गोचर करेंगे, धनु राशि में प्रवेश करेंगे। ये दोनों ही परिवर्तन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और बाकी जो ग्रहों के गोचर चल रहे हैं जनवरी के महीने में होंगे जो गोचर, वो बेहद खास हैं। आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है और मैं तो कहूँगा आपको सावधान होना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी चीज़ें बिगड़ने वाली हैं, बहुत सारी चीज़ों को संभालने की ज़रूरत आपको है। आप अगर सिंगल हैं तो कैसी स्थिति रहेगी, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की स्थिति कैसी रहेगी, लव लाइफ की स्थिति कैसी रहेगी, मैरिड लाइफ की क्या स्थिति रहेगी, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की क्या स्थिति रहेगी, सभी रिलेशनशिप के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे और वीडियो के लास्ट में आपको बताएंगे तीन राशियों के नाम। अगर उन तीन राशियों में से किसी एक राशि का पार्टनर आपका होता है तो आपकी लव लाइफ बहुत खास बन जाएगी इस महीने। और जो नेगेटिव बातें मैं बोलूं वो भी आप बिल्कुल मत मानिएगा क्योंकि वो पॉजिटिव बन जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आपका लव राशिफल। धनु राशि वालों, आपके लिए सबसे पहले बात करेंगे जो लोग सिंगल हैं उनकी। हाँ, लेकिन एक बात आपको ज़रूर कहेंगे कि अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ज़रूरी नहीं जब हमें पॉजिटिव सुनने को मिले तभी लाइक किया जाए, जब हमें सच सुनने को मिलता है तब भी लाइक करने की हिम्मत होनी चाहिए, क्योंकि आपको सच बताने की हिम्मत हम जुटाते हैं केवल आपके प्यार से। हम अगर एक सच बोलने का प्रयास करते हैं तो सिर्फ आपके प्यार से। अगर कोई हमें बार बार बोले कि ये सब चीज़ें खराब हैं और आप ऐसे बता रहे हैं, नेगेटिव बोलते हैं, बोलते हैं। तो जब पॉजिटिव सुनने के लिए अगर कोई लालायत है तो हमें पॉजिटिव बताने में कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आप लोगों के प्यार से आपने हमेशा सच सुनना पसंद किया, इसलिए मैं सच बोलना बहुत प्रयास करता हूँ कि सच ही बोलूँ, कोई भी बनावटी बात ना करूँ और ना मेरे मुंह से निकले। वैसे तो मेरी कुंडली ऐसी है कि कितना भी प्रयास करूं मेरे से वही निकलेगा जो यथावत ग्रह दर्शा रहे हैं। इसीलिए चलिए शुरू करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले जो लोग सिंगल हैं उनकी। अगर आप सिंगल हैं तो आपके लिए धनु राशि वालों सबसे पहले द्वितीयेश की स्थिति देख लेते हैं। द्वितीयेश शनि कोई भी परिवर्तन नहीं है और इस अंतराल में जनवरी के महीने में बुध का साथ मिलेगा शनि को, थोड़ा आधा महीना दो सप्ताह, महीने के लास्ट के 2 सप्ताह सूर्य का भी साथ मिलेगा। इसमें कोई नई दोस्ती करना सही बिल्कुल नहीं होगा। अगर किसी के साथ नई दोस्ती में जाते हैं तो वहाँ पर आपको उतनी कद्र नहीं मिलेगी, उतनी वैल्यू नहीं मिलेगी उस दोस्ती को। आपका दोस्त बन जाए, कांटेक्ट में आ जाए, किसी का कांटेक्ट हो जाए, लेकिन वो चीज़ नहीं होगी जिसके लिए हम आगे इसकी कल्पना भी कर सकें कि वो हमारा कभी प्यार बन पाए या हमारा कोई बहुत ख़ास बेस्ट फ्रेंड बन जाए, तो उसकी कल्पना नहीं कर सकते। यहाँ पर स्थिति आपके लिए नॉर्मल है। अगर हम बात करते हैं उन लोगों की जो किसी के साथ में दोस्ती में हैं और बहुत ही बेस्ट फ्रेंड हैं या बहुत ज़्यादा अच्छे दोस्त हैं, तो उनके लिए ये समय बहुत खास रहेगा। आप एक दूसरे का बहुत सपोर्ट करेंगे, एक दूसरे का साथ निभाएंगे। अगर आप एक तरफा किसी को प्यार करते हैं तो उसके लिए बहुत कुछ करेंगे, उसका भरोसा जीत लेंगे। सबसे बड़ी बात है आज की दुनिया में किसी का भरोसा जीतना। अगर आपके पास में कुछ ऐसे लोग हैं जो आप पर भरोसा करते हैं तो यकीन मानिए आप वाकई में बहुत अच्छे हैं। अगर आपके ऊपर कोई भरोसा करता है और कोई अच्छा व्यक्ति भरोसा करता है तो आप वाकई में बहुत अच्छे हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपका भरोसा जो है, आप उनका भरोसा जीत लेंगे और बहुत ज़्यादा अच्छा रिश्ता आपका हो जाएगा। लेकिन इमोशनल होकर के उनसे अपने दिल की बात कहना चाहते हैं तो इस महीने रुक जाइए, आपको थोड़ा इंतज़ार और करना चाहिए। और अगर कह दिया है आपने तो आपको बस शांत रहना चाहिए। बहुत जल्द आपकी बहुत बड़ी इच्छा पूरी होने वाली है। बस इस महीने आप थोड़ा सा शांति बना के रखिए। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं और कहूँगा कि आप जो आपको इंतज़ार करवा रहा है या जो आपकी बहुत केयर कर रहा है, वो आपके साथ में बहुत ही लंबा रिश्ता रखना चाहता है, यानी कि आपको पूरे जीवन का साथी बनाना चाहता है। इसलिए बहुत सोच समझ के ही आप कोई भी बात बोलें, कोई भी निर्णय लें, इस चीज़ का ध्यान रखें।
नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर बहुत अच्छी स्थिति बन रही है। नो कॉन्टैक्ट वाले कॉन्टैक्ट में जरूर आएंगे, लेकिन मंगल का द्वादशस्थ होना, यानी कि अगर 1 जनवरी से 16 जनवरी के मध्य में बीच में आप कांटेक्ट में आते हैं तो बहस बहुत जोरदार होगी, झगड़े बहुत होंगे, पुरानी शिकायतें बहुत खुलेंगी। तो ये चीज़ें जरूर होने वाली हैं और नॉर्मल सी चीज़ है। जब पुराना व्यक्ति हमारे पास आता है तो उसकी वजह पूछते हैं, झगड़े करते हैं, तो ये नॉर्मल चीज़ है। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि आपका प्यार 1 से 16 जनवरी के बीच में वापस आ सकता है, आपके पार्टनर फिर से वापस आ सकते हैं। दूसरी स्थिति लव लाइफ की अगर देखी जाए तो लव लाइफ में शादी के कमिटमेंट आपके पार्टनर आपको देने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें आप एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे, कुछ चीज़ें आपके सोच से परे होंगी, कुछ शर्तें वो रखना चाहेंगे और वो शर्तों की वजह से झगड़े होंगे, बार बार झगड़ेंगे, बहुत लड़ाई करेंगे, बहुत बहस करेंगे, कुछ शर्तों के साथ में आपके साथ में आगे बढ़ना चाहेंगे। तो आपको ये दिक्कत ये होगी कि अभी तक हम साथ थे तब तक कोई शर्त नहीं थी, लेकिन जैसे ही कमिटमेंट की, विवाह की, मैरिज की बात आई तो इतनी सारी शर्तें और इन शर्तों के तहत ही चलेंगे। तो कहीं ना कहीं आपको ये लगेगा कि आपके पार्टनर अब आपके साथ शादी करने के लिए तैयार हो रहे हैं, लेकिन जो वो पहले कहते थे कि मैं तुमसे ही शादी करूंगा, वो सब वो झूठ बोलते थे, वो उनका सिर्फ और सिर्फ आपको दिखावा था और अब असलियत उनकी अब सामने आई। कुछ चीज़ें आप पकड़ लेंगे। मंगल जब आपकी राशि में आ जाएंगे 16 जनवरी के बाद तो ईगो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ऊर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और उस वजह से आपके अंदर ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम भी नज़र आएगी। Ego, over thinking, over react करना, इन चीज़ों से बचना होगा आपको, बहुत बचना होगा, नहीं तो आपके झगड़े और ज़्यादा बढ़ सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी स्थितियां काफ़ी अच्छी रह सकती हैं, लेकिन यहाँ पर अगर बात करें आपके मैरिड लाइफ की, तो मैरिड लाइफ में कहीं घूमने फिरने जाएंगे, आपके पार्टनर अकेले जाएंगे, आपको नहीं ले जाएंगे। यहाँ पर किसी थर्ड पार्टी के साथ में घूमने जा सकते हैं, थर्ड पार्टी के साथ में समय बिता सकते हैं, जिस वजह से आपको तकलीफ होगी, परेशानी होगी और इससे आपके झगड़े वाद विवाद बढ़ेंगे। 1 से 16 जनवरी के बीच में सबसे ज़्यादा घर में कलह का माहौल और ख़ास करके घूमने फिरने यात्रा को लेकर के वो किसी और के साथ घूम रहे हैं इस चीज़ को लेकर के, या किसी और के ऊपर खर्चे कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर के झगड़े बढ़ जाएंगे। कोर्ट कचहरी की बातें भी हो सकती हैं और बहुत ज़्यादा फंस भी सकते हैं।
आपकी मैरिड लाइफ में जब आपकी राशि में मंगल आ जाएंगे तो इस वजह से और स्थिति खराब हो जाएगी और यहाँ पर स्थिति इस कदर खराब होगी कि आपके झगड़े और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि वहाँ पर आपको शुक्र का सपोर्ट मिलेगा, जिससे आप अपनी मैरिड लाइफ को फिर भी बचा पाएंगे। यानी कि बहुत ख़राब स्थितियाँ होने के बावजूद भी एकदम से जब लगेगा कि सब दरवाजे बंद हैं, फिर भी एक दरवाज़ा खुल जाएगा जिससे आप अपने रिश्ते को बचा पाएंगे। तो यहाँ पर अच्छी स्थितियाँ बन जाएंगी आपके महीने के समाप्ति तक। यहाँ पर आपको थर्ड पार्टी से ज़रूर सावधान रहना है, क्योंकि आपके थर्ड पार्टी का जो है ना केतु का संबंध भी बन रहा है सीधा अष्टम से। इस वजह से वो कुछ नेगेटिविटी करने की कोशिश कर सकती है जो थर्ड पार्टी है आपके पार्टनर के ऊपर। आपके पार्टनर को अपनी ओर खींचने के लिए कुछ माइंड डाइवर्ट करना, मैनिपुलेट करना या कुछ चीज़ें। देखो, पार्टनर आपके कुछ गलती कर चुके हैं, लेकिन उन गलतियों का मतलब ये नहीं है कि अब उनसे बहुत कुछ कुछ गलत ही होता रहे या उन्हें ज़बरदस्ती या किसी प्रकार से तांत्रिक क्रियाओं से या नेगेटिविटी से मैनिपुलेट करके कोई कुछ भी करवाए, इसका मतलब ये नहीं है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ऐसा कुछ ना हो पाए, उसके लिए आप अपने पार्टनर को ज़्यादातर कोशिश कीजिए कि आपके साथ में समय बिताएं, उन्हें अकेला मत छोड़िए, इस चीज़ का ध्यान रखिए। अब बात कर लेते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वाले लोगों के लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा नए व्यक्ति की स्थिति की ज़्यादा दर्शाते हैं कि कोई नया व्यक्ति आएगा, बातचीत करेगा, आपके साथ बहुत ज़्यादा समय बिताएगा और जो पार्टनर आपको इग्नोर कर रहे थे वो आपकी लाइफ से चले जाएंगे और किसी और नए व्यक्ति से आपका रिश्ता बहुत गहरा हो जाएगा। जिसके साथ में आप बहुत ज़्यादा इमोशनल थे उसके साथ में आप इमोशनल पंक्ति छोड़ के किसी और व्यक्ति के लिए इमोशनल हो जाएंगे, कोई और आपकी लाइफ में आ जाएगा। या हो सकता है कि आप किसी की मदद ले रहे हैं अपने पार्टनर से रिश्ता ठीक करने की, उसी के साथ में आपका रिश्ता जुड़ जाए, तो ऐसा कुछ हो सकता है। ये स्थिति रहेगी दोस्तों जनवरी की, पूरा महीना आपके लिए ऐसा रहने वाला है। अगर आपको लव राशिफल पसंद आए इस वीडियो को लाइक जरूर करें। और अब जान लेते हैं तीन राशियां। राशि नंबर 1 मेष राशि, दूसरी राशि तुला राशि, तीसरी राशि धनु राशि। अगर इन राशियों के पार्टनर आपके होते हैं तो आपके लिए महीना शानदार बन जाएगा। उसके साथ साथ आप वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा, कमेंट करके अपनी राय दीजिएगा, कमेंट में प्रतिक्रिया जरूर दिया कीजिए। इससे आप और हम सीधे जुड़ पाते हैं और आपको कुछ बेहतर और बेहतर हर महीने कुछ अपडेटेड, कुछ नया मिलता रहता है, कुछ यूनिक मिलता रहता है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर हम बहुत जल्दी लाइव आना शुरू करेंगे। तो इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।